बुधवार को वार्ड इकतालीस आजमपाड़ा क्षेत्र से पार्षद एवं सपा पार्षद दल के नेता राहुल चौधरी ने नगर निगम परिसर में नगर आयुक्त कार्यालय के बाहर अनिश्चितकालीन धरना शुरू कर दिया है। पार्षद का आरोप है कि उनके क्षेत्र में अधिकारियों द्वारा विकास कार्यों में ढिलाई दी जा रही है।
बुधवार को समाजवादी पार्टी के वार्ड इकतालीस आजमपाड़ा से पार्षद राहुल चौधरी ने नगर निगम प्रशासन के खिलाफ मोर्चा खोलते हुए गांधीवादी तरीके से धरना शुरू कर दिया। इस दौरान राहुल चौधरी ने नगर आयुक्त समेत अन्य अधिकारियों पर निशाना साधते हुए क्षेत्र में विकास कार्य बाधा डालने के आरोप लगाए हैं। राहुल चौधरी का कहना है कि कई त्योहार निकल जाने के बावजूद भी उनके क्षेत्र में लोग लाइट के लिए परेशान हैं। डिमांड के बावजूद भी उनके क्षेत्र में लाइट नहीं लगाई गई है, जिसको लेकर पूर्व में भी उनके द्वारा कई लेटर और ज्ञापन नगर आयुक्त के नाम सौंपे गए हैं।
मैं अपने क्षेत्र की लाइटों की समस्याओं को लेकर कई बार अधिकारी को अवगत मैंने मैंने कराया। आजमबाड़ा क्षेत्र की समस्याओं को लेकर वार्ड इकतालीस और तीन आठ दो हज़ार बाईस को हम जनता के साथ भी यहाँ आए। उसमें हमारे कई पॉइंट थे, उसमें एक लाइट की समस्या थी। लाइटें पिछले एक वर्ष से मेरे वार्ड में कोई भी लाइटें नहीं लगी हैं और लगातार अब तो ये नौबत आ गई है, लाइट सही होने की स्थिति में नहीं है नगर निगम। एक तरफ डबल इंजन की सरकार कहती है हम विकास कर रहे हैं पूरे आगरा शहर में, और आगरा के अधिकारी केवल नहीं देने के लिए मजबूर हैं, ड्राइवर उनके पास उपलब्ध नहीं है, गाड़ी के संसाधन नहीं है, ये सारे बहाने लगाते हैं, पैसा नहीं है।
पार्षद राहुल चौधरी ने आरोप लगाया कि ठेकेदारों द्वारा वर्क ऑर्डर जारी होने के बाद भी निर्माण कार्यों को शुरू नहीं किया जा रहा है। शहर में लगातार विकास कार्य हेतु निकालने जा रहे टेंडरों को ठेकेदारों द्वारा नहीं उठाया जा रहा है।
ये सब लोग सारे के सारे अधिकारी हठ धर्मता अपना ली है। ये इन्होंने तानाशाही रवैया है इन लोगों का। ये जनता से इनको कोई मतलब नहीं है, सिर्फ कभी भी मिलने आओ कि वीसी में, कभी मीटिंग में, कभी कुछ है। आज ऐसी नौबत कभी भी नगर निगम में कभी पार्षदों की नहीं रही, कभी जनता की समस्याओं के लिए जनता को इस तरीके से नहीं भटकना पड़ा। और लगातार विकास के जो कार्य ये लोग आरोप लगाते हैं, अखबारों में छपवाते हैं कि पैसा नहीं है नगर निगम के पास, तो एक तरफ सरकार कह रही है कि हम लगातार हम डबल इंजन की सरकार है, हम पैसा दे रहे हैं आगरा में, आ, पूरे उत्तर प्रदेश में विकास कर रहे हैं, तो पैसा जा कहाँ रहा है? लगातार विकास कार्य प्रभावित हो रहे हैं, चाहे निर्माण के हों, चाहे सफाई के हों, चाहे लाइट के हों।
राहुल चौधरी का आरोप है कि नगर निगम के द्वारा कराए जा रहे विकास कार्यों की लगातार शिकायत जनता एवं जनता प्रतिनिधि द्वारा की जाती रही है, जैसे पिंक टॉयलेट, स्मार्ट सिटी के द्वारा बनाए गए टॉयलेट, वर्टिकल गार्डन, गमले सहित पौधारोपण आदि अनेकों कार्यों में लापरवाही बरतने लोगों के खिलाफ कार्रवाई नहीं की गई है।
हमने तो जनता की समस्याओं के लिए हम आवाज़ उठाई है और उठाते रहेंगे। लगातार जब तक क्षेत्र की समस्याओं का समाधान नहीं होगा तब तक मैं लगातार हर दिन आऊँगा। सुबह जब ये कार्यालय खुलेगा दस ग्यारह बजे आऊँगा और जब तक कार्यालय बंद होगा तब तक यहाँ बैठ के जाऊँगा, जब तक मेरी समस्याओं का समाधान नहीं होगा।
सपा पार्षद राहुल चौधरी का कहना है कि जब तक उनकी मांगें पूरी नहीं होती, वह रोजाना नगर निगम परिसर में आकर नगर आयुक्त कार्यालय के बाहर धरने पर बैठेंगे और गांधीवादी तरीके से अपना विरोध जारी रखेंगे। सी न्यूज के लिए अनिल सिंह की रिपोर्ट।